भाई Roman Reigns के कुछ ऐसे बड़े मैच जिनके होने का डब्ल्यू फैंस है ना काफ़ी ज़्यादा बेसब्री से इंतज़ार कर रहे हैं। देखो भाई समर स्लैम के जो लाइव इवेंट हुआ था उसमें Roman Reigns का धमाकेदार रिटर्न हमको देखने को मिला था और उन्होंने मतलब कि आने के बाद से ना कुछ नहीं बोला और सिर्फ़ उन्होंने ज़्यादा जाकर ना मतलब मार दड़ की थी और रोमन रोमन दोबारा से ब्रेक पे चले गए हैं, लेकिन लग रहा है कि वो आने वाले हफ्तों में रिटर्न कर सकते हैं। Roman Reigns का बेबी फेस टर्न हो गया और कई ऐसे स्टार है जिनके खिलाफ असली Trible Chief का भी मतलब देखना चाहते हैं सभी कि इनका मैच हो आपस में। तो भाई आज के इस वीडियो में ना हम कुछ ऐसे सुपरस्टार के बारे में बात करेंगे जिन्हें Roman Reigns के खिलाफ मतलब देखने का फैंस ना बेसब्री से इंतज़ार कर रहे हैं। देखो Roman Reigns को ना मतलब कि जेकब फाटू के खिलाफ है देखना एक खास खास होने वाला है। देखो जेकब फाटू ने अपने डेब्यू के बाद से लगातार प्रभावित किया सबको और वो अपनी मतलब कि ताकत के दम पर नए स्टार्स की हालत खराब करते हुए आ रहे हैं। और जेकब ने ना मतलब कि 16 अगस्त 2024 को किया था स्मैकडाउन के एपिसोड में और उन्होंने रोमन पर हमला कर ए, किया था उस टाइम। और इसके बाद में असली Trible Chief की वापसी ही नहीं हुई भाई। और डब्ल्यू ने यहाँ से ना दोनों के बीच में मतलब कि बड़े मैच की नींव भी रख दी है और ये बताने की कोशिश की है कि रोमन को जेकब रोक सकते हैं भाई। और इसी वजह से ना दोनों के बीच में आने वाले किसी बड़े इवेंट में मैच देखना रोचक हो सकता है। और फैंस हैं इस मुकाबले के लिए अभी से काफ़ी ज़्यादा प्रभावित और उत्साहित हो गए हैं। और बात करें भाई Roman Reigns और कोडी रोड्स के बीच में रीमैच मतलब कि बेहतरीन हो सकता है रीमैच। देखो कोडी रोड्स और रोमन के बीच में दोनों ही काफ़ी ज़्यादा बड़े स्टार्स हैं। कोडी रोड्स ने ही रोमन के ऐतिहासिक टाइटल का अंत किया था और हालाँकि जब रोमन ने वापसी की थी तो उन्होंने कोडी रोड्स पर हमला नहीं किया और सिर्फ़ सोलो सिकोआ को निशाना बनाया और सोलो सिकोआ को जीतने नहीं दिया उन्होंने। और बाद में उन्होंने ज़रूर कोडी रोड्स की चैंपियनशिप की ओर इशारा किया था उस टाइम ऐसे। और वहाँ से रोमन ने क्लियर कर दिया था कि वो दोबारा अपनी ये टाइटल है वो अपने पास में लाना चाहते हैं, वापस से हासिल करेंगे इस चैंपियनशिप को। और इस वजह से फैंस मुकाबले के लिए उत्साहित नज़र आ रहे हैं। अभी इसके होने का चांस कम है, लेकिन आने वाले कुछ महीनों में वो दोबारा आमने सामने आते हैं तो इससे हैरानी नहीं करने वाली बात नहीं होनी चाहिए कि ये तो होना ही था भाई, ऐसा सोचना चाहिए लोगों को। और सोलो सिकोआ और Roman Reigns के बीच में मतलब कि Trible Chief पद के लिए भिड़त हो सकती है। देखो Roman Reigns ने डब्ल्यू में Tribal Chief के तौर पर बहुत ज़्यादा नाम कमाया है और लेकिन रेसलमेनिया 40 के बाद में जब वो ब्रेक पर गए तो यह जगह भाई सोलो सिकोआ ने ले ली। और जिस तरह से वही पुरानी बातें थी ना कि सोलो सिकोआ और Tribal Chief बनेगा वैसे ही, और वो खुद को Tribal Chief बताने लग गए और उनके फैक्शन में बदलाव करते हुए अपने नए लोगों को जोड़ लेता है वो। और ये चीज़ Roman Reigns को बिल्कुल ही पसंद नहीं आती है और इसी वजह से ना उन्हें सोलो सिकोआ पर आते ही हमला कर दिया। और सोलो भी अब पहले रोमन को लड़ने के लिए ललकार चुके हैं, इसी वजह से आने वाले समय में दोनों के बीच में मैच भी देखने को मिल सकता है और वो Tribal Chief पद के लिए आमने सामने आ सकते हैं। और बात करें भाई बेबी फेस Roman Reigns और रॉक को देखना खास पल हो सकता है। देखो Roman Reigns और रॉक के बीच में ड्रीम मैच की मांग काफी सालों से चल रही है और रेसलमेनिया 40 में ये होने वाला था, लेकिन बाद में प्लान में बदलाव किया गया। हालाँकि दोनों के बीच में आगे जाकर मैच हो सकता है। अब Roman Reigns बेबी फेस बन गए हैं, वहीं रॉक अपने आखिरी रन के दौरान हिल थे भाई।
और इसी वजह से दोनों दिग्गजों को अब आमने सामने देखने का मज़ा कुछ अलग ही होने वाला है। Roman Reigns और रॉक भाई रेसलमेनिया या फिर समर स्लैम जैसे बड़े स्टेज पर लड़ते हुए नज़र आ सकते हैं। और फैंस को ना इसी वजह से ड्रीम मुकाबले के लिए थोड़ा इंतज़ार करना पड़ सकता है भाई। देखो भाई, मैंने आपको पहले बताया था कि सोलो सिकोआ और Roman Reigns की लड़ाई किस तरह से हो सकती है। इस चीज़ के बीच है ना भाई मतलब कि Roman Reigns पहले ही हो चुके हैं। क्योंकि जिस तरह से है ना Roman Reigns कहते आए हैं कि मतलब कि अगला दावेदार, अगला Trible Chief, अगला ये पद संभालने के काबिल कौन है। इससे पहले वो जिमी उसो उस टाइम थे, जे उसो साथ में थे, तभी ये बातें वो बोल चुके हैं कि भाई अगला पद मतलब कि ये मेरी टीम में से हुआ, क्योंकि उस टाइम ना जे उसो के साथ में इनकी लड़ाई चल रही थी, जे उसो ने उनको धोखा दे दिया था। इसके बाद में जिमी उसो आ जाते हैं, जिमी उसो पर भी वो बिल्कुल भरोसा नहीं करते हैं, वो मतलब उनको चीट कर चुके थे वो मनी इन द बैंक से पहले वो मैच हुआ था समर स्लैम में, उनको वो सुपर किक लगाई थी उस टाइम। तो भाई देखो ये सारी कहानी Roman Reigns की चल रही है और सोलो सिकोआ को मतलब कि इशारा ही था उनका एक, और वो इशारा सोलो सिकोआ को मिल गया था और रोमन के टाइटल आते ही सोलो सिकोआ अपने आप को Trible Chief मानने लग जाता है और फिर ये कहानी वापस से शुरू हो जाती है। मतलब रोमन ने खुद कहा था कि अगला Trible Chief भाई सोलो सिकोआ है, तो भाई वो सोलो सिकोआ उस चीज़ को निभा रहा है। तो भाई इन चीज़ों के बारे में आपका क्या कहना है मुझे कमेंट करके जरूर बताना। अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर देना और आप अगर ये वीडियो फेसबुक पर देख रहे हो तो भाई फॉलो कर देना। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।